आपको पता है गोपाष्टमी का कैसा रहस्य है? गोपाष्टमी कैसे बनी? बुधवार की अष्टमी और सोमवती अमावस्या और रविवार की सप्तमी। लाख काम छोड़कर अपना अपना मंत्र जप करे, सिद्धि योग होता है। ये समझने की कथा है बहुत।
गाय माता तो लोगों को तो तंदुरुस्त करती, लेकिन भगवान को भी निरोग बनाने की सेवा करती। जिस रोगों के लिए हकीम डॉक्टरों ने मना कर दी कि रोग ठीक नहीं हो सकता, ऐसे रोगी भी घर में गाय पाले और
आपको पता है गोपाष्टमी का कैसा रहस्य है? गोपाष्टमी कैसे बनी? भगवान कृष्ण ने एक बार आईना देख लिया, मैया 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 मोको मूछें आ रही। अब मूछें आती तो बच्चों को उत्साह होता है। आप हम भी उन दिनों में बार बार देखते थे। मैया ने कहा मेरे लाला अब तुम युवराज हो रहे हो और बुधवार की अष्टमी महत्वपूर्ण होती है। अभी बुधवार की अष्टमी आने वाली है, उसको गोपाष्टमी के रूप में उत्सव करेंगे। खाली गायों को तिलक नहीं करेंगे, गायों को केला खिला देंगे, चारा खिला देंगे और चौकड़ बोकड़ में गुड़ डाल के गायों को लड्डू बना के खिलाएंगे। खाली गायों को तिलक करने से गायों की पूजा नहीं मानी जाती। गोपाष्टमी की तैयारी होने लगी और श्री कृष्ण किशोर में से युवा घोषित हुए। बुधवार की अष्टमी और सोमवती अमावस्या और रविवार की सप्तमी। लाख काम छोड़कर अपना अपना मंत्र जप करे, सिद्धि योग होता है। मेरे को लालच बढ़ गई है, सिद्धि योग होना चाहिए जीवन में। तो गोपाष्टमी का उत्सव हो गया। अब श्री कृष्ण बछड़ी और बछड़े नहीं ले जाएंगे, गाय ले गए। गाय ले गए तो गोपों के बीच गए। तो अणा की गाय ऐसी है, अणा की लुगाई ऐसी है, अणा की भाभी ऐसी है, अणा की भतीजी ऐसी है। अरे बोले फालतू बातें क्या करते, सब में एक आत्मा परमात्मा है, आत्मा सत्य है, शरीर तो अलग अलग होते रहते। कुछ कला सीखो। हाँ तो भैया तुम नाचना सिखाते हो ना, मेरे को सिखाओ। बोले आज ही आए हो नन्हे कन्हैये, और युवकों में आज ही उपदेश देकर मुखिया बन गए। वाह कन्हैया, मैं तुमको सिखाऊं, लेकिन जो सिखाता है वो गुरु होता है, सीखता है वो चेला बनता है। तुम मेरे चेले बन जाओ। ये हिंदुओं के भगवान कैसे चेले बनने को भी राजी हो जाते हैं। खुदा को चेला नहीं बना सकते आप, गॉड को चेला नहीं बना सकते, लेकिन भगवान को चेला भी बना देते। कैसा है हिंदुओं का भगवान, ये समझने की कथा है बहुत।
मैं पंजो मारूंगा तो पंजो, मैं एड़ी लगाऊं तो एड़ी, मैं जूं करूं तो जूं, और जूं करूं तो जूं, जूं जूं, जैसा करूं ऐसा करना पड़ेगा। गड़बड़ किया तो कन्हैया तो का तमाचा है। हाँ, कन्हैया ने कहा कोई बात नहीं, गुरु जो करते हैं अच्छे के लिए करते हैं। हाँ, कन्हैया भी कम नहीं थे, वापस में उत्तर भी दिया हाँ। अब नाचने लगे। अब वो जैसा तो करे ऐसा कृष्ण करे। अब जानबूझ के किया कि अनजाने में किया, लेकिन कुछ गलती कर दिया तो उसने रख दिया तमाचा। तमाचा खाकर भी जीव आत्मा को प्रेम करे, उसी का नाम भारत का भगवान है। आए ये गोपाष्टमी की गहरी कथा है, इससे भी और गहराई आएगी। सारे गोप इनकलाब जिंदाबाद, तोक मुर्दाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, तोक मुर्दाबाद। सारे गोप रूठ के बैठ गए और कृष्ण भगवान गोपों के बीच बैठ गए। तोक अकेला पड़ गया, पैरों तले जमीन निकल गई। तोक को याद आया था कि गुरु ने मंत्र देते समय कहा था कि गुरु मंत्र के बाद अपने को अकेला मत मानना। जैसे आपके पास सिम कार्ड होता है ना, तो सैटेलाइट से जुड़ जाते और विश्व के साथ संबंध कर सकते हो। ऐसे गुरु मंत्र तो ब्रह्मांड से जोड़ देता है। सिम कार्ड तो एक्सपायर्ड भी हो जाता है, यंत्र है, मनुष्य का बनाया हुआ है। तो भगवान तो मनुष्य के बनाए हुए नहीं है। तो उसने क्या करा, बड़ी उंगली और अंगूठा, ध्यान देना जो गुरु ने सिखाया था, शिव नेत्र के तरफ जाने वाली नाड़ी को स्पर्श किया, दबाया नहीं, खाली हल्का स्पर्श, और अनामिका तिलक करने की जगह शिव नेत्र पर रख दी। मन के संकल्प विकल्प शांत हो जाते। श्वास चले तो ओम ओम शांति, ओम गुरु। जिस अंतरात्मा में भगवान नारायण अभी समाधिस्थ है, तीर्थंकर जिस आत्मा में विश्रांति पाते, उसमें पहुंचने का तरीका गुरु से सीखा था। थोड़ा शांत हो गया, अंदर से गुरु की आत्मा के साथ जुड़ गया। तोक वासुदेव सर्वमिति, सब में वासुदेव है। सबसे प्रीतिपूर्वक नजरिया करने से वैर प्रीत में बदल जाता है, हार जीत में बदल जाती है, कांटे फूल में बदल जाते हैं और मौत मोक्ष में बदल जाता है। तोक डरता क्यों है? तोक को गुरुवाणी सुनाई पड़ी, अंतरात्मा की आवाज आई, नमो अरिहंता नाम नमो सिद्धा नाम का लक्ष्य। तोक के जी में जी आया।
पैरों में पायल आ गई, आंखों में चमक आ गई, चेहरे पर मधुर मुस्कान आ गई और दिल में हौसला बुलंद हो गया तोप का। श्री कृष्ण का आत्मा और गोपों का आत्मा और मेरा आत्मा, जैसे आकाश एक, घड़े बहुत, आकाश एक, मकान बहुत, ऐसे ही चिदाकाश परमात्मा एक, शरीर अनेक, सब मेरे आत्मा है। तो मुर्दाबाद तो भी शरीर को बोला, सब हमारे हम सभी के। ऐसे दिव्य विचार करते तोप पहुंचा, कन्हैया के गले में हाथ डाला प्यार से, लाला मैंने तुमको कहा था गलती करोगे तो जो राजा गलती करे मंत्री नहीं टोके तो राज्य का विनाश है, मरीज गलती करे और डॉक्टर वैद्य नहीं रोके तो मरीज का विनाश है, शिष्य गलती करे गुरु नहीं टोके तो शिष्य का विद्या विकसित नहीं होती। तो मैंने तो अपना कर्तव्य निभाया और तुम रूठ गए क्या? और तुम रूठ के भी दुनिया को कोई संदेश देना चाहते हो लाला? बोलो। और प्रसन्न होकर भी, और तुम्हारा रूठना भी विनोद है, सब कुछ करना लीला है, क्यों लीलाधारी होना? कृष्ण ने यूं देखा, मंद मंद मुस्कुराए। गुरु की बात माननी चाहिए कि नहीं? बोले हाँ, चलो आओ मेरे साथ नाचो। कृष्ण उठ के खड़े हो गए। जैनों में ये बहुत बढ़िया दिन है, जो कुछ हो गया एक दूसरे से माफी याचना मांग लेते, जो बीत गई सो बीत गई, काय को गांठ बांधना। कृष्ण नाचने लगे।
गांधी जी बोलते थे कि गाय का मांस खाने को सिखावे और दारू पीने को सिखावे, ऐसा में ईसाई धर्म नहीं चाहिए भारत में। हम विदेश में गए, लोग बोलते थे गाय का दूध तो पीते हैं, गाय का मांस खाने में क्या हरकत है। मैं क्या माँ माँ का दूध पीते तो तुम तुम्हारी मम्मी का मांस भी खाने को उत्सुक हो जाओगे। गाय का गाय के शरीर से तो सात्विक ऊर्जा निकलती है। जिस घर में, जिस इलाके में गाय होती है उसमें बहुत सारी अशुभ चीजें दूर हो जाती है। गाय के शरीर में तो सूर्य केतु नाड़ी है जो गो किरणों को पीती है, इसीलिए गाय के गोबर में, गाय के मूत्र में भी सात्विक पावर होता है। चौरासी लाख शरीर है। किसी राजा महाराजा ब्राह्मण पंडित संत महात्मा पवित्र लोग एक से एक हुए, फिर भी उनका मलमूत्र पवित्र नहीं माना जाता।
मरते समय भी गाय के गोबर का लिपन करके आदमी को सुलाया जाता है। वैदिक विधि में भी गौझरण का उपयोग, गौमूत्र का उपयोग होता है। अशुद्ध जगह को शुद्ध करते, जहाँ भगवान का सिंहासन लगाना है वहाँ गोबर से लीपते, गाय मूत्र से पोता करते, वहाँ लगाते। गाय के जीवन में इतनी सात्विकता, गाय के मल मूत्र में सात्विकता है। किसी भी प्रकार की जहरी दवाएं खाई हो, गौमूत्र थोड़े दिन पिए, ब्लॉकेज खुल जाएगा, जहरी दवाओं का जहर उतर जाएगा। गाय माता तो लोगों को तो तंदुरुस्त करती है, लेकिन भगवान को भी निरोग बनाने की सेवा करती। पूतना जहर लेकर आई थी, भगवान ने वो जहर पी लिया और पूतना का राक्षसी स्वरूप प्रकट हो गया। भगवान कृष्ण को लेकर उड़ी और भगवान कृष्ण ने उसके प्राण नोच लिए, धबाक से गिरी। जहां उसका गरल गिरा वो आगरा बना, मथुरा से वृंदावन से। और ग्वाल गोपियों ने देखा कि इस जहर पीने से और राक्षसों के संपर्क से श्री कृष्ण को क्या पता कुछ हो न जाए। गाय के पूंछ से श्री कृष्ण को झाड़ा दिया। अपने बच्चों को भी गाय के पुत्र से, से झाड़ा देने से उन पर भी आई हुई बाहर की कुछ गंदगी, गंदी हवा या कुप्रभाव नाश हो जाता है। जिसको रात को ठीक से नींद नहीं आती हो वो मोर के पंख रख दे सिराने के नीचे और हरिओम का गुंजन करे, नींद आने लगेगी। जिसको बुरे सपने आते हो, बुरे सपने ना आए उसका आग्रह छोड़ दे। पैरों को गाय का घी मल दे, सिर में थोड़ा हल्का फुल्का मालिश कर दे कोई भी तेल की, तेल वाले सिर के तेल की। भगवान का चिंतन करते करते नींद आए ये चिंता न करे, अपने आप नींद आती। गाय के गोबर में, गाय के घी में सुवर्ण क्षार पाए गए, गाय के मूत्र में, गाय के दूध में, गाय के दही में। गाय के दूध से जो दही बनती है वो दही शरीर को रगड़ के स्नान करने से स्वास्थ्य प्रसन्नता तो मिलती है, लेकिन दरिद्रता भी दूर हो जाती। गाय के दूध में खीर, चावल पानी में पका ली, फिर गाय के दूध में खीर बना ली। ज़्यादा मीठा और ज़्यादा बादाम चारोली नहीं डाले, नहीं तो किडनी को और नाड़ियों को आगे जाके बाईपास सर्जरी करानी पड़ती। साटे की सब्जी खाने से किडनी बढ़िया रहती है, पेशाब की तबीयत, पेशाब की खराबियां ठीक हो जाती। खीर बनाए और ओमकार का जप करे, एक सौ बीस मालाएं।
सात सप्ताह तक करे तो सात जन्म की दरिद्रता दूर हो जाती और सात जन्म तक कुटुंब में दरिद्रता नहीं आती। जिस रोगों के लिए हकीम डॉक्टरों ने मना कर दी कि रोग ठीक नहीं हो सकता, ऐसे रोगी भी घर में गाय पाले और अपने हाथ से गाय को कुछ चारा पानी, केले के छिलटे बिलटे जो भी कुछ फल बल खिलाए, गाय को स्नेह करे, गाय की प्रसन्नता से उसके रोम कूपों से जो प्रसन्नता प्रकट होगी, आपके हाथों की उंगलियों को वो प्रसन्नता रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ाएगी, असाध्य रोग मिट जाते। लेकिन कुछ समय लगता है, दो चार महीना करना पड़े। काली गाय का दूध मिल जाए, काली गाय का घी मिल जाए तो बुढ़ापे में जवानी ले आएगा। भैंस का दूध तो बुढ़ापे में पचता नहीं, लेकिन काली गाय का दूध तो बुढ़ापे को ही दूर कर देता। हार्ट अटैक की तकलीफ है, चिकास खाने की मना है, लेकिन गाय का घी मिल जाए हार्ट को मजबूत करेगा।